नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे मेरा नाम है आलोग टंडन और हम सीख रहे हैं फोडोशाप अभी तक हम सीख रहे हैं फोडोशाप में इन टूल्स के बारे में शिप्ट के साथ मैं जे प्रेस करूंगा रेड आइस टूल का यूज हम तब करते हैं जब हमारे पास कुछ इस प्रकार की इमेज आ जाती है अलाकि अब इस प्रकार की प्रोब्लम्स बहुत कम आ रही हैं लेकिन पुराने images में इस प्रकार के problem तब आती थी जब हम camera के flash को fire करवाते थे और उस fire की वज़े से हमारे आँख के उपर इस प्रकार का problem आ जाता था अभी कि जो camera है उस प्रकार के problem नहीं आते हैं लेकिन फिर भी हम इस option को सीख लेते हैं इस option को हम इस तरीके से click करेंगे और यह automatic सही हो जाएगा यह देख सकते हैं आप इसकी उपर लाके आपको सिर्फ इस तरीके से click करना है और click करने के बाद जो red part था वो dark हो चुका है